Hello my dear students, welcome to VIDYA ENGLISH CLASSES. So आज हम डिस्कस करेंगे लेसन हमारा आज का Nelson Mandela Long Walk to Freedom, जो लिखा है खुद Nelson Mandela में। ये एक्चुअली एक ऐसा चैप्टर है जो Nelson Mandela की ऑटोबायोग्राफी में से लिया गया है। इसमें Nelson Mandela अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं। कौन से एक्सपीरियंसेस कि कैसे साउथ अफ्रीका ने कितनी मुशक्क़त के बाद, कितनी सेक्रीफाइसेस के बाद उन्हें आज़ादी मिली वाइट पीपल से, अंग्रेज़ों से। और ये आज़ादी उनके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है क्योंकि इस आज़ादी को मिलने के बाद वो अपने आप को सिटीज़न कह सकें, क्योंकि अंग्रेज़ों के राज में उन्हें आउटलॉ माना जाता था, मीन्स उन्हें, अ, इन, उन्हें यहाँ के नेटिव भी नहीं माना जाता था। सो, इससे पहले कि हम स्टोरी डिस्कस करें, मैं आपके साथ पहले कुछ कीवर्ड्स हैं जो इस स्टोरी को जानने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, पहले वो मैं, मैं आपसे डिस्कस करता हूँ मैं। सो, हमारा पहला वर्ड है रिपब्लिक। रिपब्लिक क्या होता है? रिपब्लिक वर्ड उस कंट्री के लिए यूज़ होता है जो आज़ाद होती है, बिल्कुल जैसे हमारा देश इंडिया है। उसके बाद है, इसमें बात होती है अंग्रेज़ों के राज को, जो कि मिस रूल जिसे बोला जाता है, उसे बोला गया है मंडेला द्वारा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिज़ास्टर, मीन्स उन्होंने इंसानों के लिए कुछ भी नहीं किया। और उसके बाद वर्ड है आउटलॉ। आउटलॉ उनके लिए यूज़ होता है जिन्हें किसी जगह के भी सिटीज़न नहीं माना जाता। जैसे अंग्रेज लोग क्या बोलते थे साउथ अफ्रीकन पीपल को, आउटलॉज, मीन्स ये हमारे लिए सिटीज़न ही नहीं है। उसके बाद बात करते हैं अपार्थाइड पॉलिसी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है अपार्थाइड पॉलिसी। उस ये एक ऐसी पॉलिसी है जो कि प्योरली बेस्ड होती है डिस्क्रिमिनेशन पर। किस डिस्क्रिमिनेशन पर? रेशियल, मीन्स वो रेस को देखते हैं, मीन्स ये वाइट है, ये ब्लैक है, वाइट पीपल सुपीरियर है, जो ब्लैक पीपल है इन्फीरियर है। सो ऐसी पॉलिसी पर बेस्ड होती है अपार्थाइड पॉलिसी, ठीक है। सो ये थे हमारे कुछ, अ, वर्ड्स। और एक, ए, एक और बात कि कुछ अपने उन फ्रेंड्स की बात करता है मंडेला जो उनके साथ थे और जो भी आज़ादी में उनके साथ थे। चलो, आ, इस आज़ादी को हासिल करने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपनी जान भी दी, अपनी वो शहीदी भी दी उन्होंने। उनमें से कुछ पर्सन के नाम वो लेते हैं, जैसे ओलिवर टॉम्बो उस, और वॉल्टर सिसुली, चीफ लुथुली। सो ये कुछ नेम है और, और भी बहुत नेम है। सो हम स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। स्टोरी में सबसे पहले वो बात करते हैं कि आओ चलो मैं आपको ले चलता हूँ मई टेंथ 1994, मीन्स, अ, 10 मई 1994 की बात करते हैं, जब मंडेला साउथ अफ्रीका के, आज़ाद साउथ अफ्रीका के सबसे पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बन रहे थे। सो ये ये दिन एक बहुत ही अच्छा दिन था और ये दिन में एक सेरेमनी थी और जो सेरेमनी रखी गई थी वो बहुत ही beautiful theatre sandstone amphitheatre जो कि प्रिटोरिया में था, वहाँ पर रखी थी। और ये बहुत ज़्यादा सिंबॉलिक है क्योंकि ये ऐसी जगह थी जहाँ पर वाइट लोग साउथ अफ्रीका की आज़ादी से पहले बैठकर साउथ अफ्रीकन पीपल के लिए पॉलिसीज़ बनाया करते थे। सो ये जो बिल्डिंग थी बनाई गई थी यूनियन बिल्डिंग्स द्वारा बनाई गई थी। और उसके बाद बात करते हैं कि इस सेरेमनी में वो अपनी बेटी के साथ थे, उनकी बेटी का नाम जैननी बताया गया है। सो उनकी बेटी का नाम जैननी था। सो उनकी स्पीच देने से पहले दो और लोग होते हैं, एक तो मिस्टर डी क्लर्क जो कि सेकंड डेप्यूटी प्रेसिडेंट बनते हैं और मिस्टर थबो मबीकी जो कि फर्स्ट डेप्यूटी प्रेसिडेंट बनते हैं। सो उनकी स्पीच के बाद Nelson Mandela स्पीच देते हैं और स्पीच क्या लाजवाब स्पीच होती है, वो दिल से दी गई स्पीच होती है जो उनके दिल के दिल से निकलती है और जो बिल्कुल सच्चाई और उनकी अच्छाई बयान करती है। क्या है वो क्या कहते हैं कि मैं कसम खाता हूँ आज से कि जब मुझे आपने प्रेसिडेंट बनाया है तो मैं कसम लेता हूँ कि मैं अपने आप को न्यौछावर कर दूंगा इस देश पर और इस देश के लिए मैं अपनी जान तक कुर्बान करने के लिए तैयार रहूँगा। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने 300 सालों से ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिज़ास्टर देखा है वाइट पीपल द्वारा जो हम पर किया गया है। उन्होंने ये भी कहा आज मुझे हमें मान है, मुझे मान है कि मैं एक ब्लैक हूँ और जिन्हें आउटला माना जाता था वो अब जब आज़ाद हो चुके हैं तो बहुत से लोग, बहुत से कंट्री के डिग्नेटरीज़, अच्छे अच्छे बड़े बड़े लोग आए हैं हमें आ, हमें कॉन्ग्रेचुलेट करने। सो मैं उनका धन्यवाद करता हूं और मैं अपने लोगों का भी सबका धन्यवाद करता हूं जिनकी बदौलत आज हम ये आज़ादी ले सके हैं। ठीक है। सो विश करता है परमात्मा के आगे कि हे परमात्मा, हर वक्त हमेशा हमारे इस देश में आज़ादी रहे, आज़ाद देश रहे और परमात्मा इस पर अपनी जो ब्लेसिंग्स है, अपना आशीर्वाद वो बखेरता रहे। और उसके बाद साउथ जब उनकी स्पीच चल चल रही होती है तो उसी स्पीच के दौरान वहाँ पर जेट्स, हेलीकॉप्टर्स और जो ट्रुप्स कैरियर होते हैं जिसमें फ़ौजी होते हैं, सोल्जर होते हैं, वो भी एक तरह का डिस्प्ले होता है, जैसे जलसा निकलता है, जैसे हमारे इंडिया में जब हम ना इंडिपेंडेंस डे होता है या रिपब्लिक डे होता है तब वो एक डिस्प्ले होता है कि जहाँ ये बोल सकते हैं कि हमारे पास क्या है वो दिखाना दिखाना चाहते हैं। तब उस उनकी इस स्पीच के दौरान ये भी डिस्प्ले होता है। तो जो वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोलते हैं कि जो ऑफिसर्स अब खड़े हमें सल्यूट कर रहे हैं, कभी वो एक ऐसी सिचुएशन में फंसे हुए थे, वो ना चाह कर भी मुझे या मेरे जैसे और कितने ज़्यादा पैट्रियट को पकड़ने के लिए बेताब थे, क्योंकि वाइट सुप्रीमेसी उन सभी लोगों को क्रिमिनल मानती थी जो देश में आज़ादी की मांग करते थे। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, इसी दौरान क्या होता है, थोड़ी टाइम बाद एक जेट होते हैं खास तरह के Impala, I M P A L A, Impala jets होते हैं। वो क्या करते हैं, आसमान में एक अस, एक बहुत ही बहुत ही यूनिक एक करतब करते हैं और आसमान में जो फ्लैग है साउथ अफ्रीका का उसके कलर बिखेरते हैं। और ना जो ये सेरेमनी है इससे रेनबो सेरेमनी बोल सकते हैं। रेनबो सेरेमनी क्या होती है? रेनबो सेरेमनी उसके लिए, रेनबो सेरेमनी का मतलब ये है क्योंकि यहाँ पर हर कास्ट, हर धर्म के लोग एक साथ एक बिल्डिंग में इकट्ठे हुए थे। यहाँ पर ना कोई ब्लैक था, ना कोई वाइट था, ना कोई सुपीरियर था, ना कोई इन्फीरियर था, क्योंकि ये देश अब आज़ाद हो चुका था। ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट बात नोट करने वाली क्या है, इस डे पर दो नेशनल एंथम्स, राष्ट्रीय गान गाए जाते हैं। एक वाइट द्वारा गाया जाता है जिसका नाम होता है नकोसी सिकेलल ई अफ्रीका, और एक ब्लैक गाते हैं जिसका नाम होता है डाई स्टेम। और मंडेला मानते हैं कि ये ग्रुप, जैसे अंग्रेज जो एक एक नेशनल एंथम गा रहे हैं, ब्लैक गा रहे हैं, ये कभी एक दूसरे को नफरत करते थे, दोनों एक दूसरे के एंथम को नफरत करते हैं। बट आज एक ऐसा समय आ चुका है कि ये दोनों एक दूसरे को याद करेंगे। उसके बाद अपार्थाइड पॉलिसी की बात करते हैं कि कैसे अंग्रेजों ने हमें रेशियल डिस्क्रिमिनेशन किया हमारे साथ, कितना ज़्यादा बुरा व्यवहार किया हमारे साथ, पर वो अब जा चुका है। अब हमारे पास आज़ादी है, अब हमारे पास अधिकार हैं, हम अपनी ज़िंदगी को अच्छे से मान सकते हैं। और मंडेला उन सभी लोगों को श्रद्धांजलि देते हैं जो उनके साथ थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी को न्यौछावर कर दिया देश की आज़ादी के लिए। बट हाँ, उन्हें थोड़ा सॉरी भी फील होता है, थोड़ा अफसोस भी होता है कि अब जब हमारा देश है आज़ाद हो चुका है तो वो लोग अब यहाँ पर नहीं है। बट हाँ, उसे हौसला है, इसी चीज़ का हौसला है कि आने वाली पीढ़ी हमें याद रखेगी और उन और उन सभी जो देशभक्त थे जिन्होंने अपने देश अपने जिन्होंने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए पता नहीं कितनी ही मशक्क़त को झेला, अपनी अपनी जान को कुर्बान कर दिया, उन्हें याद करते रहेंगे। ठीक है, मैंने आपको कुछ नाम बताए जैसे Oliver Tambo, Walter Sisulu, chief Luthuli और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को नशावर कर दिया। वो बोल रहे हैं कि अगर ये गुलामी ना होती तो शायद हमारे देश में इतने ज़्यादा बहादुर लोग भी ना होते।
उसके बाद बहुत से और इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, जैसे एक पॉइंट बड़ा अच्छा पॉइंट बोलते हैं, वो वो मंडेला बता रहे हैं कि असल में जो नफ़रत है वो कुदरती नहीं है, वो नेचुरल नहीं है, इंसान में नहीं आती, ये नेचुरल सिखाई जाती है। अगर हम किसी को नफ़रत करना सिखा रहे हैं तो प्यार करना भी सिखा सकते हैं। सो जो डिपेंड करता है कि हम किस सिचुएशन में रहते हैं, जो वो सिखाने वाला है, जो जो हमें सिखाने वाला है वो क्या सिखा रहा है। सो अच्छा सिखाओ, प्यार सिखाओ, क्योंकि ये ही एक चीज़ है, प्यार ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें हर एक चीज़ पर जीत हासिल करवा सकता है। सो वो चाहता है एक ऐसा देश हो हमारा साउथ अफ्रीका जहाँ पर जस्टिस हो, शांति हो और हर एक इंसान को बराबर के अधिकार मिले। वो एक थोड़ी सी बात और शेयर करता है कि जब तक मैं छोटा बच्चा था, मेरे घर में, उसके घर में वो बोल रहा है, मंडेला बता रहा है कि घर में अच्छा था सब कुछ, सब कुछ अच्छा था, पर मैंने बचपन तक सब कुछ एंजॉय किया, बट जब मैं जोहान्सबर्ग गया, मैं थोड़ा बड़ा हुआ, मुझे मालूम पड़ा कि मैं तो गुलाम हूँ। तब उसने तब उसने ये ठाना कि मैं अब क्या करूँगा, मैं देश को आज़ाद करवाऊँगा। सो उसने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया। एक सीधा साधा दिखने वाला बंदा एक बहुत ही ज़्यादा हिम्मती बोल्ड इंसान बन गया। और वो एक बात और बोलता है कि चाहे ऑपरेसर हो चाहे ऑप्रेस्ड हो, दोनों ही क्रिमिनल होते हैं। ऑपरेसर कौन होता है? जो दूसरों के टॉर्चर को, तसीहों को झेलता है, जो कि गलत है। और ऑपरेसर, सॉरी, ऑपरेसर कौन होता है? जो दूसरों को मुसीबत देता है, दूसरों को तंग करता है, ये तो बहुत बड़ा एक अपराध है। और ऑप्रेस्ड कौन होता है? जिसे तंग किया जाता है, जिसे मुसीबत दी जाती है, तो ये भी गलत है। जुल्म, जैसे हम बोलते हैं कि जुल्म सहना और करना दोनों ही अपराध है। सो ये बोलते हैं कि दोनों ही अपराध है। ना तो हमें ऑप्रेसर बनना है, ना ही हमें ऑप्रेस करना है, ना ही हमें जुल्म करना है, ना ही हमें जुल्म सहना है। और उसके बाद एक और बहुत important point, twin obligation. Mandela बता रहा है कि हर एक इंसान की उसकी लाइफ में दो ऑब्लिगेशन, दो ड्यूटीज़ होती है। एक तो उसकी पर्सनल ड्यूटी होती है, पर्सनल ड्यूटी मीन्स उसकी पर्सनल लाइफ, उसकी फैमिली, उसके बच्चे, उसका परिवार होता है। और दूसरी जो ड्यूटी होती है वो पब्लिक होती है, मीन्स उसकी कंट्री, उसकी कम्युनिटी के लिए भी उसकी ड्यूटी होती है। सो, वो बता रहे हैं कि देश के आज़ाद होने से पहले अगर कोई दूसरी ड्यूटी को या दोनों ड्यूटीज़ को एक साथ लेकर चलते तो उसे क्या बोलते थे? उसे क्रिमिनल बोलते थे, क्योंकि वो चाहते थे कि तुम देश के लिए कुछ ना सोचो, देश को आज़ाद कराने के लिए कुछ ना सोचो, अगर सोचोगे तो आप हमारी नज़रों में क्या बनोगे, हमारी नज़रों में आप क्रिमिनल हो गए, और क्रिमिनल के साथ हम वही बिहेव करेंगे जो करना चाहिए। ठीक है, सो ये कुछ पॉइंट थे और वो अपनी इस स्टोरी को समअप करते हैं। समअप किसके साथ करते हैं? समअप करते हैं एक कोट के साथ। वो कहते हैं the oppressed and the oppressors alike are robbed of their humanity. चाहे आप ऑप्रेसर हो, जुल्म करने वाले हो, चाहे आप ऑप्रेस्ड हो जिस पर जुल्म हो रहा है, आप अगर दोनों में से कुछ भी हो, आप में इंसानियत जो है वो ख़त्म हो रही है, रॉब की जा रही है, या ख़त्म हो रही है, या ख़त्म हो चुकी है। सो ना तो आपने ऑप्रेसर बनना है, ना ही आपने ऑप्रेस्ड कर बनना है, ना तो आपने किसी पर जुल्म करना है और ना ही किसी का जो जुल्म है वो सहना है। सो ये कहकर वो अपनी स्टोरी को समाप्त कर देते हैं। तो अगर मैं आपसे आपके साथ टाइटल की बात करूं, टाइटल बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, long walk to Africa. Walk, ये वॉक चलने वाला नहीं। वॉक का क्या मतलब है यहाँ पर? वॉक का मतलब है कि उन्होंने कितनी ज़्यादा मशक्क़त की, कहाँ कहाँ पर नहीं वो गए, क्या क्या उन्होंने नहीं किया। वो अकेले कुछ नहीं कर सकते थे, उनके साथ एक टीम थी पैट्रियट की, देशभक्त की, जो अंग्रेज़ों की नज़र में ट्रेटर थे, बगावती थे, देशद्रोही थे, बट ये अपने देश के लिए कुछ भी करना चाहते। सो एक ये लॉन्ग वॉक ही है, क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही लंबा रास्ता उन्हें तय करना पड़ा, बहुत समय उन्हें इंतज़ार करना पड़ा, बहुत सी उन्हें मुसीबत झेलनी पड़ी। सो उसके बाद अगर हम थीम की बात करें कि ये लेसन लिखा गया, लिखा क्यों गया है या मैसेज हमें क्या दे रहा है, सो साफ साफ बात है, Nelson Mandela हमें मैसेज दे रहे हैं कि हमें ना तो ऑप्रेसर बनना है, ना ही ऑप्रेस्ड बनना है। हमें अपने देश में क्या रखना है, हर जगह देश में प्यार होना चाहिए, शांति होनी चाहिए और हाँ जस्टिस होना चाहिए हर किसी के साथ, कोई भी सुपीरियर नहीं होना चाहिए, कोई भी इन्फीरियर नहीं होना चाहिए। वो विश्वास करते हैं कि हर एक इंसान की आज़ादी में, बोलते हैं कि किसी भी इंसान को किसी भी बंधन में नहीं रखना चाहिए। अगर हम बंधन में रख रहे हैं that means उस देश में प्रॉपर फ्रीडम नहीं है। ठीक है, सो ये थी हमारी आज की स्टोरी, थीम और मैसेज क्या दिया गया है इस स्टोरी में। मुझे उम्मीद है आपको अच्छे समझ आ गई होगी। अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी डाउट होगा, होगा तो आपने मुझसे पूछना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछना है। Thank you so much for watching, subscribing, liking and sharing our channel Vidya English classes.